Hello Everyone, आज से हम Business Environment का एक नया कूर्स चार्ट करने जा रहे हैं BBA First SEM में Code No.106 है Business Environment जिसमें हमें चार यूनिट्स कवर करनी है तो ये है आपका सेलेबस स्चार्ट करते हैं एक ब्रीफ इंट्रोडाक्शन से पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि Business क्या है एक ऐसी आक्टिविटी जहां पर प्रोडाक्शन और कंजांप्शन आक्टिविटी लगातार होती है और इन आक्टिविटीज के होने का मकसद है Profit Earn करना अब बात करते हैं Nature of Business की जैसा कि हमने लास्ट लाइड में डिस्कास किया था कि Business एक आक्टिविटी है जिससे आप Profit Earn करते हैं तो इस आक्टिविटी से आपको क्या प्रोडाइड होता है या तो Goods या फिर Services Second Point इसमें Partners की कोई भी लिमिट नहीं होती है जैसे इसमें Mention है One भी हो सकते हैं या 10,000 भी हो सकते हैं तो इसकी कोई लिमिट नहीं है Third Point इसे Economic Activity कहते हैं क्योंकि इसमें पैसे का Involvement है क्योंकि अगर आप इसको Non-Economic Activity बोलेंगे वो तो फिर आपकी Social Service हो जाएगी अब हम बात करते हैं कि ये जो Business है इसके Main Objectives क्या है क्या Main मकसद है इससे पहले देखिए इसमें जैसे आपको Economic या Non-Economic Activity का Example भी दे रखा है कि Running a Restaurant ये क्या हो गए आपके लिए एक Economic Activity हो गई और Housewife Cooking ये Non-Economic Activity हो गई क्योंकि आप इसमें पैसे का Involvement नहीं है इसमें Profit का Involvement नहीं है Non-Economic Activity में आप बात करते हैं इसके Objectives की First is Main Objective देखिए Business का क्या है कि हमें Profit Earn करना है ये ही आपका Main मकसद रहता है इसलिए हम Business करना चाहते हैं Second is Growth देखो हर एक Business जो है आगे भढ़ना चाहता है अपने काम को बढ़ाना चाहता है और Long Term Survival में विश्वास रखता है Third is Customer Satisfaction आजकल हर Business पहले Customer से Feedback लेता है और उसी हिसाब से अपने Business में जितने भी Products लेकर आने हैं उनको Upgrade भी करता है Fourth Point है आपका Employee Satisfaction जो भी लोग काम कर रहे हैं अगर उन्हें Salary के अलावा कुछ अलग से Facilities मिलती हैं तो Employee जो है खुद बाखुद Satisfied रहेगा और जादा अच्छे से Perform करना चाहेगा Fifth Point है Quality Products and Services आजकल जो Business है Quantity पर Focus नहीं करता बलकि किस पर Focus करता है? Quality पर Sixth Point is Market Leadership Market Share को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाना Leader का या Leadership का एक बहुत Important Part माना गया है Seventh Point Employment Creation Employment Opportunities को जितना ज्यादा बढ़ाया जाएगा उससे क्या होगा? कि लोगों का जो Living Standard है वो बहुत अच्छे से बढ़ने लग जाएगा और उनका Consumption Level भी बढ़ने लग जाएगा Last is Service to Society जिस सुसाइटी ने आपको Resources दिये हैं अब आपकी भी तो उतनी ही Responsibility बनती है कि उन्हें भी Reward Back करें तो आपको भी अपनी सुसाइटी के लिए कुछ न कुछ ऐसा करना चाहिए कि उन्हें लगे कि हाँ हमें भी कुछ Return में मिल रहा है अब लास्ट में Business Environment का एक बहुत छोटा सब्रीफ इन्फो ऐसे Factors जो Business को Affect करते हैं और आप इन्हें कंट्रोल नहीं कर सकते जैसे कि इसमें Mention है Social Factors, Legal Factors, Economic Factors ये सारे ऐसे Factors हैं जिनको आप कंट्रोल नहीं कर सकते तो ये सभी Business Environment का पार्ट बनते हैं अब इसको हम बहुत अच्छे तरीके से नेक्स्ट वीडियो में डिस्कास करेंगे Thank you so much